हेलो गाईज तो स्वागत है आप सबी लोगों का हमारे चैनल एलेक्ट्रोनिक एडियू में तो आज हम जानेंगे कि एक मल्टिमीटर से वोल्टेज, रेजिस्टेंस, एंड कंटिनुटी ये तीन चीज़े हम कैसे चेक कर सकते हैं उसके लिए मैं आज जो कंपोनेंट से क्या किया यूज़ करने वाल मैं आपको पता देता हूं एक लिए हम ये कंटिनुटथे के लिए के लिए मैं बडिया यूज़ выгляд यहां पे क near देते हैं DC वोल्टेज चेक करने के लिए हम सेल के यूज़ करेंगे टीसे और नीचीछ करें के यह देखिए वन के दिख रहा है न आपको यह एक किलोम का रिजिस्टेंस है हमारे पास और यह पांच प्रसेंट के साथ पांच प्रसेंट की टोलनस इसमें चलिए और एसी सोर्स के लिए मैंने एक्स्टेंशन वॉर्ड को मैंने पीछे से पावर अब कर लिया है ठीक है इसस कि आप सबहुंड जानते हैं कि जो हमारी वोल्टेज और रिजिस्टेंस है वह पैर्लेल चेक होती है यह सभी को क्लेयरी है सब जानते हैं तो मैं यह जो तीन पोट सेंट सेंट का clear कर देता ह। इसमें थिंस रहते हैं हमेशा हमाट इनलमेंट में इक कमन मिल जाएगा एक आपको वॉल्टेज का मिल जाएगा और यक करेंट गा मिल जाएगा जो ए मितलब एंपियर मीज यह करेंट का पोर्ट है ठीक है तो यह क्वाइं अलग लग होते हैं ? इसको मैं क्लेर कर देता हूं कि ये हमारा प्राला कोनेकशन है इसलिए हमें ये दो अलग औलग ठेक है इतना clear है अगर किससे के दिमाब में यह doubt हुआ यह 3 ports क्यों होते हैं हम voltage को यह current वाले पोट पर क्यों चेक bell करते तो वो दाउट हовор, clean है ठीक है तो जो हमारे common port है, यह हमारा negative रहता है और hurdles ही क्यों रहता है तो चलिये आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो कॉमपोर्ट में यहां हमने यह अपना जो नेक्टिव टर्मिनल हो गया और वोल्टिज वाल पर हम रेड वाल लागें यह मारा पोजिटिव टर्मिनल हो गया ओके ठीक है तो कंटिनुटी चेक करने के लिए हमें हमारे मल्टीमिटर पर जो बीप बला लो और भी दिखाता हूं यह मरबस्ट दो वायर्स है जो इसमें लगए है सबसे पहले हम इसकी चेक करेंगे लिए हैं मेंस यह वाय को यहां पर सेलेक्ट करोगे तोजनों टर्मिनल ते यह आपको वीप किवा बीप आ ही है मेंस मिन्स काटिनुटी होके ह। वायर में कहीं भीrkage नहीं है अगर मान के चलो यह वायर को अगर बीच से ब्रेक कर दो एक सब्सक्राइब कर देता हु नहीं दीजिए और रूप कर दिए अब यह वायर से kler होगा कि gitu किया मतलब होता है अगर हमें पूरा पाथ मिल रहा है इत मींस कंटेर हमारी के है कैट वायreibt हमारी हों के है और हमें से कंटेनी लाइक अगर से नहीं मिल रही इत में वायर कही ना पाइब से ब्रोकन प्रब्रश्च की है यह बता रहा है कि ये 200 आम के रिजस्ट्र को लेके 2000 किलोम तक रिजिस्ट्र को board को चैकर सकता है या इतनी रही की रिजिस्ट्रेंस की चैक कर सकता है 200 को High तो अभी मैं आपको दिखाता हूं कि जो अभी हमारा बन के लोम का रिजिस्टर है तो हमारा 200 ओम की रिजिस्टेंस में नहीं आएगा 200 ओम के अगर मैं उसको सेलेक्ट करूंगा तो वह चेक नहीं कर पाएगा उसको ओवर्रेंज कर देगा इस मर्टिमेटर में यह दिखाएगा निए इसके लिए ओवर्रेंज हो जाएगा अगर हम इसे यहां रखते हैं तो इसके लिए हमें इसको 2000 ओम के उपर सेलेक्ट करना पड़ेगा ठीक है वैसे हम रिजिस्टन चेक कर सकते हैं और यह हमेशा यहीं पैरलल में जो भी हमारे चीज मेजर होगी वह यहीं वोल्टिज पर होगी तो वह आपको यह रही है क्यों होगी अब हम ले लेते हैं तो हो गया है अब हम वोल्टेच reg करेंगे वबी inventions अब हम हम्हकों फिर से करना पड़ेगा में फिर से देखना पड़ेगा कि वोल्टेच टी-सी में कहें है यहां पर वोल्टेच यहां भी देख रहे और यहां भी वह दीनोट करते हैं एक उपर फूरी स्ट्रेट लाइन और निकी डॉक्टर डॉक्टर लाइन है तो यहां से क्लेर हो गया है यह हमारी डीसी वॉल्टेज है तो अब हम सेल को चेक कर रहे है तो वह है डीसी आप जानते हैं कि हमारी एनेट्जी की स्टोर होती है वह डीसी की कि क्रमें होती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 200 oldest मिली वolts से लेकैं 1000 वॉट तक की IAh वूल्टी चेक हर सकता हैं तो हमारा 12 वेल्ट का सैल है बीज वाहलत को सेलेक कर लेते हैं अब देखिए अब पोजिटीयी में बौल रहा था, भी आपको समझ होता है क्यों और यह जिसका भी है, जम्राब होता नॉर्मल यह जिसका है और widely भी फिर भी ध्यान मिना रहें तो आपको इलब interested एक मॉर्क देख सकते हैं यह जिन्हें याद न रहें तो अभी हम क्या करते है तो यह हमारी post यीम और लिटक तो अब हम नेग्टिव को नेग्टिव में लगाएंगे पॉस्टिव को पॉस्टिव में लगाएंगे देखिए तो वोल्टेज आगी मैरी 1.5251 ठीक है 1.5 ठीक है तो यह मेरा कनेक्शन थोड़ा इसे जोर से नहीं प्रेस कर रहा हूं तो स्टेबल नहीं रहा है इस चक्कर में यह वोल्टेज वेरी कर रही है तो यह 1.51 नहीं है अभी देखिए अगर मैं पॉस्टिव नेग्टिव को स्वैप कर देता हूं तो देखिए क्या फरक पड़ेगा यह भी देख लीजिए आप तो कुछ ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा जैसे मैं दिखाता हूं आपको पाउस्टिव में दिखायेगा और रिवर्स होंगे तो नेकिटिव में एतना सफ रहत है पॉस्टिव नेकिटिव ठाव तो अभी मैंने सल को भी ऑड़ेगे साथ में कर लेता हूं हूं अब हम करेंगी एसी वोल्टेज लिए मैंने एक्संचिंचन वौर्ट लिया है ठीक है तो extension board की हम यहां से जो voltage चेक करेंगे तो ठीक है तो मैंने इसको simply पिछे से supply दे रखी है अभी मैं आपको वीडियो में दिखानी पहूंगा बट मैंने अहां दे रखी है वो आपको clear होगा कैसे देते हैं वो तो सभी जानती ही है तो अभी यहां पर आप देख सकते हो कि अब हमें voltage चेक करनी है AC तो यह रही है हमारी voltage AC में ओके तो हमारी जो नॉर्मल घर पर वोल्टेज रहती है वो 220 से 240 वोल्ट की बीच में रहती है और इसकी जो रेंज है यह 200 वोल्ट से लेगे साड़े 700 वोल्ट तक है तो अगर भी मैं 200 पर सेलेक्ट करूंगा तो यह मे 220 वोल्टेज तो इंडिया में सभी जाएं के घरों में आती ही है तो ठीक है तो चलिए हम और हमने यह वोल्टेज को AC सेलेक्ट कर दी है तो हमें सिंपल ही कि करना है तो सभी जैसे आप लोग जानते हूंगा कि यह हमारे दो टर्मिनल रहते हैं घरों के जितने भी कनेक्शन यह हमारे सॉकेट से एक टर्मिलन लेफ्ट एक राइट इन दोर में सो कोई एक फेस होगा एक एक फेस होगा एक न्यूट्रल होगा ठीक है अभी हम वैरिफाई तो नहीं कर पाएंगे उसके लिए कर आप किसी के पास टेस्टर है तो वह उससे वह जुरूर चेक कर सकते कि कौ सब्केट से में यह लेफ्ट के दो हूंगे यह तो, में लेते हैं, ये फेस है है, आपस में पॉल सकते हैं, या एक जाहिए सब्सीप लोह प्ताहREY होना ठीक है तो एश् często होसकता है कि यह दोना फेस ही है आपस में चाहिए, ठीक है छीए, जो अवआन हम तो हमें हमेशे जब भी वोल्टैण चेक कर नहीं तो इन दोनों के बीच में चेक करने ही ना कि उपर निच्छे ठीक है अगर उपर निच्छे किया तो गलत हुजाएगा शोट है ना की बटाका हुजाएगा ओके तो इस चीज का जुरूर ध्यान रखें तो कभी भी जो वोल हाँ बोल सकते हैं 240 और 249 के वोल्टेज भी गरीब गरीब आ रही है तो simply ऐसे वोल्टेज चेक करते हैं और यह मैं भी आपको करके बताने सकते हैं ना आपने की ट्राइब करना है जो ऊपर और नीचे ठीक है यह बहुत रिस्की है 240 वोट आपस में शोट अजी पटाका हो जा तो आप प्लीज कमेंट सेक्षिन में पूल सकते हैं हम उसका जरूर से रिपलाई करेंगे और इस वीडियो में आपको थोड़ी सी इंफरमिशन में लिए उत एक लाइक जरू कीजिएगा और हमारी नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन प्रापत करने के लिए चैनल को जरू प्रापत करेंगे नहीं पस कर लेजिएगा थेंक्यू बर्यमिच्ट